Mahadev, Almighty Mahaadev में मैं आपका स्वागत करता हूं दोस्तों। सबसे पहले तो मेरे सनातन परिवार के जितने भी सदस्य हैं मैं उनका कोटि कोटि अभिनंदन करता हूं भाई। और जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया उनसे निवेदन है कि प्लीज़ सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें और कंट्रीब्यूट ज़रूर करें भैया। आज सुबह एक व्यक्ति ने मुझसे प्रश्न किया। प्रश्न क्या किया, उन्होंने अनुग्रह किया कि गुरुजी मैं आपसे कुछ सीखना चाहता हूं, आप मुझे क्या सिखा सकते हैं। बड़ा गंभीर सवाल था भाई। और जो खुद अनाड़ी हो, जो खुद अज्ञानी है, वो किसी को क्या सिखाएगा। मुझे तो स्वयं कुछ नहीं आता। ये सत्य भी है। और न मैं ये वहम पालना चाहता कि मेरे पास कोई gyan है। तो जब मेरे पास कुछ है ही नहीं सिखाने को तो मैं क्या सिखाऊं। लेकिन उस व्यक्ति को लगा कि मेरे पास कुछ ना कुछ सिखाने को ज़रूर है। उसने कहा, साहब आप ही ने कहा था कि हर आदमी के पास एक खासियत तो होती है, ईश्वर उसे किसी न किसी चीज़ से तो नवाजता है, तो एक तो खासियत आपके पास कोई ना कोई होगी, तो वही सिखा दीजिए मुझे। तो मैंने कहा भाई मैं मृत्यु सिखाता हूँ, सीखोगे? तो आज का विषय यही है, मैं मृत्यु सिखाता हूँ, क्या आप सीखेंगे? वो आदमी भयभीत हो गया, वो मरना नहीं चाहता और हम में से कोई भी मरना नहीं चाहता, जीना चाहते हैं सब। और सत्य ये है कि बिना मरे जिया जा ही नहीं सकता। आपको जीने के लिए मृत्यु सीखनी होगी, मरना पड़ेगा। कबीर जी ने कहा है कि जो जीते जी मर गया सो जिया। अब कबीर जी गलत तो नहीं बोलेंगे, पर मैं कहीं सुनी बातों पे, लिखी बातों पे यकीन नहीं करता। मैंने व्यक्तिगत रूप से अपने आप की मृत्यु का वर्ण किया है, तभी मैंने जीवन का अनुभव किया है। मृत्यु को समझने के लिए, जीवन को समझने के लिए मृत्यु को समझना पड़ेगा। जितने भी संसार में जीव जन्म लेते हैं वो कभी ना कभी मरे हैं। कोई भी पदार्थ का निर्माण हुआ है तो किसी दूसरे पदार्थ की मृत्यु के पश्चात ही उस पदार्थ का निर्माण हुआ है। अवस्था बदलती है, एक अवस्था का जन्म होता है और एक अवस्था की मृत्यु।
बचपन का बचपन की मृत्यु होती है, जवानी का जन्म होता है, और जवानी की मृत्यु के पश्चात बुढ़ापे का जन्म होता है, और बुढ़ापे में शरीर की मृत्यु के पश्चात आपकी आत्मा का पुनः उद्धार होता है। मैं बार बार आपसे ये कहता आया हूं कि जब तक आप जीवित हैं ईश्वर जीवित नहीं है। <coughs> क्योंकि ये सारी सृष्टि आप आप आपके इर्द गिर्द ही घूमेगी आपके लिए। अगर आपने अपने जीवन में ऐसे रिश्तों को जीवित कर दिया, ऐसे रिश्तों को जन्म ले दिया, तो आप उन रिश्तों के इर्द गिर्द ही घूमोगे, आप उनसे बाहर नहीं निकल सकते। आप कहेंगे कि साहब मुझे विवाह करना है और जनसेवा करनी है, मुश्किल है, असंभव नहीं है, अत्यंत कठिन है। क्यों? क्योंकि आपने विवाह कर लिया, बच्चा पैदा कर लिए, आपने अपना परिवार बना लिया, तो आपकी पूरी सृष्टि उनके इर्द गिर्द घूमती रहेगी पूरे जीवन भर। तो आपकी जितनी भी एनर्जी है वो उन्हीं के लिए लगेगी, क्योंकि ये आपकी पैदा की हुई सृष्टि है। ईश्वर की पूरी एनर्जी इस सृष्टि के लालन पालन पे लगी रहती है, क्योंकि उसकी पैदा की हुई है। ऐसा नहीं है ईश्वर उलझा हुआ नहीं, वो अपनी पैदा की हुई सृष्टि में उलझा है। आप अपनी सृष्टि पैदा करोगे, उसमें आप उलझोगे, और जब आप मर जाएंगे मर जाएंगे तो मरा हुआ आदमी तो कुछ पैदा कर ही नहीं सकता, तो आप उलझोगे नहीं भाई। कभी किसी मुर्दे को लड़ते हुए देखा है किसी के साथ? मरा हुआ है वो, वो नहीं लड़ेगा किसी के साथ। उसके इर्द गिर्द लोग कितनी भी संसारिक बातें करें, बहस करें, प्रॉपर्टी की डीलिंग करें, प्रधानमंत्री की बातें करें, चुनाव, वो रिएक्ट करता है? वो नहीं करता। उसे लेना देना ही नहीं है, वो इस दुनिया से दूर है, मरा हुआ है। रिएक्ट करा और फंसा, इसका मतलब वो मरा हुआ नहीं है। उसके पास ये जानते हुए कि मृत्यु साक्षात शाश्वत सत्य है, लोग भले बुरे की, प्रॉपर्टी की और सारी चीजें बातें करते रहते हैं शमशान घाट में, सत्य से आंखें मूंदे हुए। जो लोग जीवित हैं वो भ्रमित हैं, इसलिए मैं मृत्यु सिखाता हूं। अगर जीवन को शांतिपूर्वक और आनंदपूर्वक जीना है तो आपको मरना होगा भाई।
वैसे ही जैसे वो मुर्दा मरा हुआ है। कौन क्या कर रहा है, क्या बोल रहा है, किसकी बात कर रहा है, किसकी बुराई किसकी बड़ाई, कोई लेना देना नहीं होना चाहिए। क्योंकि जो करेगा सो भरेगा भाई, जो भी जहर खाएगा वो मरेगा। आपको क्या कंसर्न है उससे? आपका व्यवहार, आपकी प्रासंगिकता उस मुर्दे की तरह होनी चाहिए। आपसे कुछ हो सकता है तो कर दो, नहीं हो सकता जयराम जी की। किसी से कोई वैर नहीं, किसी से कोई लगाव नहीं। उसके लिए पूरी सृष्टि का हर व्यक्ति, चाहे उसके उसकी लाश को कोई भी कांधा दे रहा हो, एक जैसा ही है। कितने लोगों ने उसको फूंक दिया, उसने रिएक्ट नहीं किया क्योंकि वो मरा हुआ है। किसने लोगों की कितने लोगों ने उसकी बड़ाई की, कितने लोगों ने उसकी बुराई की, उसको कोई फर्क नहीं पड़ा क्योंकि वो मरा हुआ है। उसी प्रकार आपको जीते जी मरना होगा अगर जीना है तो। अगर आपको आनंद लेना है जीवन का तो जीते जी मरना होगा भाई। मैं बार बार पुनर् पुनरपि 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 बार बार रिपीट करता हूं। इस पूरे संसार में रहते हुए भी मृत्यु को वर्ण करना होगा, तब जाके इस संसार का आनंद ले पाओगे और ईश्वर से जुड़े रहोगे। क्योंकि मरे हुए आदमी का सीधा कनेक्शन ईश्वर से होता है। हम लोग तो ये कहते हैं ईश्वर ने बुला लिया भैया फलाने को। तो मैंने बड़े सरल शब्दों में आपको जीने की परिभाषा बता दी है। आशा है आपको समझ में आई होगी। प्लीज सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और कंट्रीब्यूट जरूर कीजिए। महादेव।